कैंट धानी की पुलिस ने लगतार मार पीट में शामिल रहने वाले साथ अभी उक्तों के उपर गैंगस्टर की कारवाई की है जिसकी पहचान भासकर दूबे पुत्र तुलसी धर्दूबे निवासी बढ़को थाना रामगरताल जनपद गोरकपूर दूसरा विश्ण धर्दूबे उर्फ बबलू दूबे पुत्र विनो धर्दूबे निवासी सिंदुली बिंदुली धाना रामगरताल जनपद गोरकपूर सूरस शुकला पुत्र राजेस प्रशाद सुकला निवासी ग्राम गोला बजार बकरही थाना गोला जनपत गोरगपूर चौथा राजन यादो पुत्र रामकरन यादो निवासी बढ़को थाना रामगरताल जनपत गोरगपूर पांचवा अशितोस मल पुत्र शैलेस मल नि पिहारी मिश्वा निवासी जगनात्पुर थाना कोत्वाली जनपद गुरकपुर के रूप में हुई है इस सम्मन्द में गुरकपुर ने उससे बात करते वे एस पिसिटे करश्ण कुमार विश्णोई ने कहा जनपद गुरकपुर में अपराद हैं अपरादियों पर अंकुष लगाने का अनुकरम में आज थाना केंट द्वारा एक गैंगस्टर का अवियोग पंजिकरत किया गया है जिसमें साथ लोग जो लोग गाली गलोच करने अकसर मारपीट करने एवं पार्किंग बस्टेंड और इस तरह की जगों पर मनबढ़ाई करने का एक गिरो है जिनके उपर करीबन उनमें से दो तीन लोगों को उपर दस से बारा मुकदमें भी दर्ज हैं उन लोगों के खिलाब आस गेंगस्टर में अवियोग पंजी करत कर साथ लोगों के खिलाब मुकदमा तच किया गया है एवं जो लोग जेल से बाहर हैं उनको गिरफतार करके जेल बेजा जाएगा और इनके उपर 914 बड़ा 22 उत्वदेश गेंगस्टर एक के तहट कारवाई की जारी हो 14 एक के तहट इनकी संपति भी जटकर एक कठोर संदेश समाज में दिया जाएगे किस परकार की लोगों का मन बड़ाई और इस तरह की चीज़ें टोलरेट नहीं की जाएगे तैंक यू